नमस्कार, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं nyaytv. आज supremecourt में bcci अध्यक्ष sourav ganguly और सचिव jay shah के कार्यकाल को बढ़ाने की याचिका पर सुनवाई हुई। क्या है पूरा मामला और कोर्ट में क्या कुछ सुनवाई हुई, देखिए हमारी ये रिपोर्ट। supremecourt ने bcci अध्यक्ष sourav ganguly और सचिव jay shah को बड़ी राहत दी है। कोर्ट ने अधिकारियों के कार्यकाल से जुड़े मामले में इन्हें राहत दी है और कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए bcci के संविधान में संशोधन को मंजूरी दे दी है। साथ ही कूलिंग ऑफ पीरियड से जुड़े संविधान में संशोधन को भी मंजूरी दे दी है। इसका मतलब है कि अब गांगुली और jay shah के कार्यकाल पर फिलहाल कोई संकट नहीं है और अब यह दोनों लगातार दूसरी बार अपने पद पर बने रहेंगे। supremecourt ने अपने फैसले में कहा है कि अब राज्य क्रिकेट एसोसिएशन और bcci के कार्यकाल को एक साथ नहीं माना जाएगा। ऐसे में कोई अधिकारी राज्य क्रिकेट में 6 साल काम करने के बाद bcci में भी 6 साल काम कर सकता है, लेकिन किसी एक संस्था में लगातार 6 साल से ज्यादा काम नहीं कर सकता। दरअसल bcci ने supremecourt में अपील की थी कि उनके अधिकारियों को लगातार 2 कार्यकाल तक बने रहने की इजाजत दी जाए और बोर्ड का कहना था कि राज्य क्रिकेट संघों में भी 3 साल का कूलिंग ऑफ पीरियड होने के कारण bcci में उसके प्रमोशन में या दूसरे पदभार को ग्रहण करने में दिक्कतें आती है। इस पर supremecourt ने अपने फैसले में कहा है कि एक कार्यकाल के बाद कूलिंग ऑफ पीरियड की जरूरत नहीं है, लेकिन 2 कार्यकाल के बाद ऐसा किया जा सकता है। इससे साफ है कि sourav ganguly और jay shah आने वाले 3 साल यानी 2025 तक अपने पद पर बरकरार रह सकते हैं। दरअसल 2018 में bcci का नया संविधान लागू हुआ था। इसमें यह नियम था, कोई भी अधिकारी जिसने राज्य या bcci के स्तर पर अपने 2 कार्यकाल पूरा किए हो, उसे 3 साल का कूलिंग ऑफ पीरियड पूरा करना होगा और इस नियम के तहत 6 साल पूरे होने पर वह व्यक्ति खुद ही किसी पद की रेस से पूरी तरह से बाहर हो जाता है।
bcci ने अभी कुछ समय पहले supremecourt में अपनी याचिका लगाई थी और याचिका लगाने के बाद supremecourt ने उस पर जो है मंजूरी दे दी है। पहले एक पीरियड के बाद कूलिंग सिस्टम लेना पड़ता था, लेकिन अब जो है 2 पीरियड ये कंप्लीट करेंगे, उसके बाद में कूलिंग का इस्तेमाल करेंगे, जिससे jay shah और sourav ganguly को बहुत बड़ी राहत मिली है और ये 2025 तक अपने पद पर बने रह सकते हैं, ऐसा supremecourt ने आदेश दिया है।
देश और दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।